हेलो गाईस आप सभी का बाला की रसो यूटूब चैनल पर स्वागत है आज की रेस्पी है पिन्नी बनाना तो आईए दिवाली के अफसर पर हम पिन्नी बनाती हैं आटे की पिन्नी बनाने के लिए ये हमने 500 ग्राम आटा लिया है और 400 ग्राम हमने ये खांड ली है देसी खांड ली है 400 ग्राम ही हमने घी लिया है और ये हमने थोड़े से बादाम को कट कर लिया है थोड़े से काजु को कट कर लिया है किसमिस को भी मैंने कट कर लिया है और ये थोड़े से हमने मगज लिये हैं ये हमने आदी कटोरी गोंद ली है तो आई ये बनाते हैं पिन्नी ये मैंने कड़ाई को गैस पे रख दिया हैं अब मैं इसमें से घी डालूंगी थोड़ा सा घी मैं बचा लेती हूं घी हमारा गरम होने लगा है इसे मैं और गरम होने दूँगी घी हमारा गरम हो चुका है अब मैं इसमें गोंद डाल दूँगी और ये हमारी गोंद फूल चुकी है और इसे मैं प्लेट में निकाल लूँगी कौन को इसके अंदर ये 500 ग्राम आटा डाल दूँगी और आटे को मैं भून लूँगी गैस का फिले मैं स्लो कर देती हूं अब मैं इसमें गी ओ डाल देती हूं हमें थोड़ा थोड़ा करके ही गी डालना है एक चुमच के आस पास मैंने बचा लिया है ये गी में सारा इसमें डाल देती हूं और इसे फिर से मिक्स कर लूँगी मैं तो इसे मैं घून लूँगी अब मैं इसमें घी और नहीं डालूँगी मैंने जितना लिया फ़त 400 ग्राम के आसपास सारा घी डाल दिया है क्योंकि ये आटा घूनने के पाद ही गी छोड़ेगा अब मैं इसे अच्छे से भून लूँगी इसे हमें स्लो गैस पे ही भूनना है ये हमारा आटा गी छोड़ने लगा है और इसे और भूनने देंगे हम ये हमारा आटा अच्छे से भून चुका है अब मैं इसमें ये ड्राइफ रूट डाल दूँगी काजू बदाम और ये मगज डाल दूँगी किसमिस मैं अभी नहीं डालूँगी किसमिस ये आटा ठंडा होने के बाद ही डालेंगी नहीं तो ये किसमिस हमारी जल जाएंगी ये हमारे वीज भी अच्छे से उटा के मारे हैं इसने और इतने अच्छे से भून चुके हैं वीज भी हमारे अब मैं गैस के फ्लेम को बंद कर देती हूँ और इसे अभी भी हम हिलाते ही रहेंगे नहीं तो कढ़ाई हमारी गरम है नहीं तो ये निच्छे लग जाएगा इसे भूनने में हमें पंद्रा से दीश मिलत लग चुके हैं क्योंकि हमें स्लो मेडियम गैस के दीशना था इसे और मैं इसे गैस के नीचे उतार लेती हूँ और इसे ठंडा होने दूँगे और ये गोंध है इसे में हाथ से करश करके इसी के अंदर डाल दूँगी विल्कुल असा इसे करश हो जाती है देखो मैं इसे ज्यादा करश नहीं करूँगी क्योंकि इसे लगदूर को खाते हुए मुह में आता है तो बहुत ही अच्छा लगता है इसे तब मैं इस में ठंडा होने दूँगी बूरा मिक्स करूँगी अभी ऍसमिस भी डाल देती हूं अब मैं इसको ठंडा होने दूँगी और ये हमारा आटा ठंडा हो चुका है अब मैं इसमें ये देशी खान डाल दूँगी और इसे भी मिक्स कर लूँगी मैं मैं इसे हाथ के मदद से मिक्स करूँगी और इसे अच्छे से मिक्स करूँगी मैं अच्छे से मिक्स हो गया है अब मैं पिन्या बना लूँगी ये देखो पिन्य हमारी कितने अच्छे से बन कर तियार हुई है मैं अब इन्हे प्लेट में रखती जाऊंगी और इसी परकार से मैं अपनी सारी पिन्या बना कर तियार करूँगी और ये हमारी पिन्या बन कर तियार हो चुकी है अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक करें शेयर करें और सिस्क्राइब करना ना भूलें धन्यवाद कर दो लाइक करें चुकी है आपको अपको अबल्दी आपको ड्रूले पिल्दी देड़ सारी है